नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel mathsworld पर। दोस्तों, आज हम लोग Lucent samanya vigyan का फिजिक्स का लेक्चर नंबर 39 देखेंगे। ठीक है दोस्तों, जिसमें आज हम लोग उष्मा का पार्ट थ्री देखने वाले हैं। दोस्तों, उष्मा का हम लोगों ने पार्ट वन और पार्ट टू देखा था, जिसमें हम लोगों ने बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किया था। अगर आप लोगों ने उष्मा का पार्ट वन और पार्ट टू को नहीं देखा है तो सबसे पहले जाकर के प्लेलिस्ट में जाकर के आप लोग उष्मा का पार्ट वन और पार्ट टू देख लीजिए, तब उष्मा का आप लोग पार्ट थ्री देखिएगा। आज के सेशन में हम लोग पढ़ेंगे विशिष्ट उष्मा यानी specific Heat और ऊष्मीय प्रसार यानी Thermal extension. ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और दोस्तों, सेशन पे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। दोस्तों, आज के सेशन में सबसे पहले हम लोग देखेंगे विशिष्ट उष्मा यानी specific Heat. ठीक है दोस्तों, तो विशिष्ट उष्मा क्या होती है? किसी पदार्थ की विशिष्ट उष्मा उष्मा की वह मात्रा होती है जो उस पदार्थ के एकांक द्रव्यमान में, जो उस पदार्थ के एकांक द्रव्यमान में एकांक ताप वृद्धि उत्पन्न करती है। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि अगर कहीं भी, अगर कहीं भी आपको एकांक या प्रति इकाई दिख जाए, इसका मतलब होता है कि जिसके पीछे वह एकांक या प्रति इकाई लगा है वह बट्टा के नीचे होगा। ठीक है दोस्तों, वह कहाँ होगा? बट्टा के नीचे होगा। यहाँ पर द्रव्यमान के पीछे भी इकाई लगा है और इकाई ताप वृद्धि के भी पीछे लगा है, यानी द्रव्यमान और ताप दोनों क्या होगा? बट्टा के नीचे होगा। अब आगे देखते हैं, यानी इसमें कह रहा था कि किसी पदार्थ की विशिष्ट उष्मा उष्मा की वह मात्रा होती है जो उस पदार्थ के इकाई द्रव्यमान में इकाई तापमान वृद्धि उत्पन्न करे। ठीक है दोस्तों, अर्थात यदि पदार्थ के एक ग्राम द्रव्यमान लेकर इसका ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ा दिया जाए तो इस प्रक्रिया में जो हम लोग उष्मा देंगे उस उसी उष्मा को क्या कहते हैं? पदार्थ की विशिष्ट उष्मा। ठीक है दोस्तों, किसी पदार्थ की विशिष्ट उष्मा कितनी है उसको निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, उस पदार्थ का एक ग्राम द्रव्यमान को एक डिग्री सी ताप बढ़ाने के लिए हम लोग जितनी उष्मा खर्च करेंगे उसी उष्मा को उस पदार्थ का क्या कहते हैं? विशिष्ट उष्मा कहते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं आया होगा। अब स्पष्ट है कि एम द्रव्यमान का एम द्रव्यमान में अगर थीटा ताप वृद्धि किया जाए तो विशिष्ट ऊष्मा का मान क्या हो जाएगा? विशिष्ट ऊष्मा का मान हो जाएगा C बराबर Q बट्टा एम थीटा। यानी विशिष्ट ऊष्मा ऊष्मा की वह मात्रा है, ऊष्मा की वह मात्रा है जो इकाई द्रव्यमान में इकाई ताप वृद्धि करे। यानी इकाई द्रव्यमान या एकांक द्रव्यमान, एकांक लगा हुआ है तो वो भी बट्टा के नीचे है, द्रव्यमान भी बट्टा के नीचे है, और ताप वृद्धि यानी थीटा भी क्या है, बट्टा के नीचे है। यहाँ पर थीटा क्या है, ताप वृद्धि है। ठीक है दोस्तों, तो इस फार्मूला से आपको ये फार्मूला आसानी से आ जाएगा। ऊष्मा बराबर क्या हो जाएगा, ऊष्मा बराबर हो जाएगा एम सी थीटा, जहां पर एम क्या है, पदार्थ का द्रव्यमान है, सी है विशिष्ट ऊष्मा, और थीटा क्या है, ताप में वृद्धि। ठीक है दोस्तों, तो अब क्या है, आगे हम लोग देख रहे हैं कि इस फार्मूला से, इस फार्मूला से यानी C बराबर Q बट्टा एम गुना थीटा, इस फार्मूला से हम लोग विशिष्ट ऊष्मा का इकाई यानी मात्रक क्या निकाल सकते हैं। दोस्तों ऊष्मा का एसआई मात्रक क्या होता है, जूल होता है, और द्रव्यमान का क्या होता है, एसआई मात्रक किलोग्राम होता है, और ताप वृद्धि का क्या होता है मात्रक, ताप का मात्रक होता है केल्विन। तो इससे, इससे अगर विशिष्ट ऊष्मा का मात्रक एसआई मात्रक निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, जूल प्रति केजी और प्रति केल्विन। प्रति यानी क्या हो जाएगा, ऊपर में पावर में माइनस वन लग जाएगा, यानी दोनों जो नीचे है उसके पावर में क्या हो जाएगा, माइनस वन लग जाता है। ठीक है दोस्तों, तो कह रहा है यहाँ पर अतः विशिष्ट ऊष्मा का एसआई मात्रक जो होगा कितना होगा, जूल प्रति किलोग्राम प्रति केल्विन होगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ से आप इस फॉर्मूला से आसानी से निकाल सकते हैं, इसको रटने का कोई जरूरत नहीं है। एक ग्राम जल का ताप एक डिग्री सी बढ़ाने के लिए एक कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होती है। दोस्तों ऊष्मा का मात्रक जूल भी होता है और ऊष्मा का मात्रक कैलोरी भी होती है। ठीक है, अतः जल की विशिष्ट ऊष्मा का मान एक कैलोरी प्रति ग्राम डिग्री सी होता है। ठीक है दोस्तों, जल की विशिष्ट ऊष्मा का मान अन्य पदार्थों की तुलना में सबसे अधिक होता है। दोस्तों आपको एक तालिका दिया गया है, टेबल दिया गया है, उसमें सभी पदार्थ के विशिष्ट ऊष्मा का मान दिया गया है, जो कि आपको रटना नहीं है। ठीक है दोस्तों, इस तालिका में सभी पदार्थ का विशिष्ट ऊष्मा का मान दिया गया है, जो कि आपको रट्टा नहीं मारना है, बस आपको एक याद रखना है, कौन सा, पानी का विशिष्ट ऊष्मा कितना होता है। तो पानी का विशिष्ट ऊष्मा एक होता है, जो कि सभी पदार्थों से अधिक होता है। और एक और आप याद रख सकते हैं बर्फ का। ठीक है दोस्तों, पानी का एक होता है तो बर्फ का कितना होता है, आधा होता है। ठीक है, दोनों आपको याद रख रहेगा। आपको दोनों के सिवाय लिस्ट में से कोई भी एग्जाम में नहीं आएगा, या तो पानी का आएगा या नहीं तो बर्फ का आएगा। आपको याद रखना है कि जितना पानी का है उसका आधा ही बर्फ का होता है। ठीक है दोस्तों, पानी का एक होता है तो बर्फ का आधा होगा। ठीक है दोस्तों, और आपको जनरली पानी का ही एग्जाम में आएगा। ठीक है दोस्तों, और विशिष्ट ऊष्मा का मात्रक आ सकता है एग्जाम में। तो मात्रक में आपको अगर एसआई मात्रक पूछता है तो यहाँ पर कैलोरी की जगह जूल लगा देंगे, जूल प्रति किलोग्राम प्रति केल्विन। अगर आपको ऐसे जनरली मात्रक पूछे तो आप कैलोरी प्रति ग्राम प्रति डिग्री से भी लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अभी तक हम लोगों ने देखा कि ठोस और द्रव का विशिष्ट ऊष्मा क्या होता है। अब हम लोग देखेंगे कि गैसों की विशिष्ट ऊष्माएं क्या होती हैं। ठीक है, तो दोस्तों आपको पता है कि गैस का न ही निश्चित आकार होता है और न ही निश्चित इसका आयतन होता है, यह हमेशा बदलते रहता है। तो इसलिए क्या होता है कि गैसों की दो विशिष्ट ऊष्माएं होती है। गैस का आकार और आयतन दोनों अनिश्चित होता है, इसलिए गैसों की दो विशिष्ट ऊष्माएं होती है। एक होती है नियत आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा और एक होती है नियत दाब पर विशिष्ट ऊष्मा। ठीक है दोस्तों, तो एक नंबर पे देखेंगे हम लोग नियत आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा कितनी होती है, यानी specific heat at constant volume. ठीक है दोस्तों, अगर हम लोग गैस का गैस का आयतन को नहीं बदले नहीं बदलते हैं तो उसकी विशिष्ट ऊष्मा कितनी होती है। तो दोस्तों इस दशा में एक ग्राम गैस का ताप एक डिग्री सी बढ़ाने के लिए जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है वह नियत आयतन पर गैस की विशिष्ट ऊष्मा होती है। ठीक है दोस्तों, और इसे सी भी से डिनोट करते हैं। ठीक है दोस्तों, इसको क्या लिखते हैं, सी और सफिक्स में भी लिखते हैं। इसी को बोलते हैं नियत आयतन पर गैसों की विशिष्ट ऊष्मा। ठीक है दोस्तों, जहां पर नियत आयतन का मतलब होगा कि आयतन को हम लोग चेंज नहीं कर रहे हैं, आयतन क्या है, कांस्टेंट है, बस हम लोग क्या कर रहे हैं उसके ताप में वृद्धि कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अब दूसरा है नियत दाब पर विशिष्ट ऊष्मा। अब क्या है, पहला में हम लोगों ने क्या किया था, पहला में हम लोगों ने आयतन को निश्चित रखा था, यानी आयतन को चेंज नहीं किया था। दूसरा में क्या किया, दूसरा में हम लोग आयतन को तो चेंज कर रहे हैं लेकिन दाब को क्या कर रहे हैं, निश्चित रख रहे हैं, दाब को चेंज नहीं कर रहे हैं। यानी नियत दाब पर किसी गैस की विशिष्ट ऊष्मा ऊष्मा की वह मात्रा होती है जो एक ग्राम गैस के ताप को नियत दाब पर एक डिग्री सी बढ़ाने के लिए आवश्यक होती है, और इसे हम लोग सी पी से डिनोट करते हैं। सी पी का मतलब होता है कि कांस्टेंट प्रेशर पर specific Heat, यानी अचर दाब पर विशिष्ट ऊष्मा। ठीक है दोस्तों, यहां तक आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं आया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
अब दोस्तों सीपी और सीवी में एक रिलेशन होता है, संबंध होता है। वो क्या होता है? सीपी माइनस सीवी बराबर क्या होता है? आर। इसको हम लोग मेयर का फॉर्मूला यानी मेयर का सूत्र बोलते हैं। मेयर एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये फॉर्मूला दिया था सीपी माइनस सीवी बराबर आर। यहाँ पर आर क्या है? आर को बोलते हैं गैस नियतांक। ठीक है दोस्तों, क्या बोलते हैं? गैस नियतांक। यहाँ तक आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं हुआ। यहाँ पर कह रहा है कि सीवी एवं सीपी के मात्रक कैलोरी प्रति ग्राम डिग्री सी या कैलोरी प्रति मोल डिग्री सी या जूल प्रति मोल डिग्री सी होता है। ठीक है दोस्तों, ये तो आपको मैंने पहले बता दिया था कि इस, इसका मात्रक क्या होता है specific Heat का, जहां पर जूल के जगह कैलोरी भी लिख सकते हैं, ग्राम के जगह पर किलोग्राम भी लिख सकते हैं, ठीक है, और डिग्री सी की जगह पर केल्विन लिख सकते हैं। तो ये क्या हो जाता है? ये होता है specific Heat का एसआई मात्रक, लेकिन ये जो है सीजीएस पद्धति में है। ठीक है दोस्तों, और आपको ये याद रखना पड़ेगा जो गैस कांस्टेंट होता है कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता है। ठीक है, गैस कांस्टेंट कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता है, गैस कांस्टेंट हमेशा पॉजिटिव होता है। हमेशा पॉजिटिव होने के लिए आपका सीपी का वैल्यू जो होना चाहिए वह सीवी से हमेशा बड़ा होना चाहिए। अगर बड़ा में से छोटा घटाएंगे तो हमेशा पॉजिटिव आएगा। अगर सीपी छोटा हो जाता है और ये बड़ा हो जाता है तो इसमें से अगर इसको घटाएंगे तो ये निगेटिव आ जाएगा, जो कि नहीं आना चाहिए। इसलिए सीपी को हमेशा सीवी से बड़ा होना चाहिए। यही यहाँ पर दिया हुआ है कि सीपी जो है सो हमेशा सीवी से बड़ा होता है। आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि मेयर का फॉर्मूला किससे संबंधित है, मेयर का जो सूत्र है वह किससे संबंधित है। तो दोस्तों मेयर का सूत्र जो है सो गैस के विशिष्ट उष्मा से संबंधित है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तक दोस्तों आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं आया। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आज का दूसरा टॉपिक है ऊष्मीय प्रसार यानी Thermal extension. ठीक है दोस्तों, ऊष्मीय प्रसार सामान्यतः सामान्यतः पदार्थ को ऊष्मा देने पर पदार्थ का आयतन क्या होता है, बढ़ता है। जनरली अगर देखा जाए तो किसी भी पदार्थ को हम लोग अगर गर्म करेंगे तो उसका आयतन क्या होगा, बढ़ेगा। आयतन क्यों बढ़ेगा? क्योंकि पदार्थ का जो अणु है, पदार्थ का जो अणु है उसके बीच की दूरी बढ़ने लगती है। गर्म करने पर पदार्थ के अणु के बीच की दूरी बढ़ने लगती है, जिससे क्या होता है कि पदार्थ का आयतन बढ़ जाता है। लेकिन दोस्तों कुछ एक्सेप्शन भी है इसमें, जैसे पानी को जीरो से चार डिग्री सी गर्म करने पर क्या होता है, उसका आयतन कम होता है। सिल्वर आयोडाइड को 80 से 140 डिग्री सी पर गर्म करने पर उसका आयतन क्या होता है, कम होता है। ये सब एक्सेप्शन है। ठीक है दोस्तों, उष्मित किए जाने पर प्रायः सभी गैसों, बहुत से द्रवों एवं ठोसों में प्रसार होता है, यानी वह क्या होता है, आयतन उसका बढ़ता है। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, परंतु परंतु ये सभी समान रूप से प्रसार नहीं करते हैं। इसमें दिया हुआ है कि किसी भी पदार्थ को गर्म करने पर, चाहे वह ठोस हो, द्रव हो, गैस हो, उसको गर्म करने पर या उष्मा देने पर उसमें प्रसार होता है, यानी बढ़ता है। लेकिन ये सभी समान रूप से नहीं बढ़ते हैं। किसी कोई लंबाई में बढ़ते हैं तो कोई आयतन में बढ़ते हैं तो कोई क्षेत्रफल में बढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, यदि गैस, द्रव एवं ठोस को समान उष्मा द्वारा उष्मित किया जाए तो सबसे अधिक प्रसार गैस में होगा, उससे कम प्रसार द्रव में होगा और सबसे कम प्रसार जो होगा वो ठोस में होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों हम लोग देखेंगे रेखीय प्रसार गुणांक। ठीक है दोस्तों, यानी कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन। ठीक है, प्रति डिग्री प्रति डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ाने पर किसी वस्तु की इकाई लंबाई में जो वृद्धि या या प्रसार होती है उसे रेखीय प्रसार गुणांक कहते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आपको प्रति किसमें लगा है, प्रति डिग्री सी में लगा है, यानी तापमान में प्रति लगा है। और एक और क्या इकाई कहाँ पर लगा है, लंबाई में लगा है, यानी लंबाई और तापमान दोनों बट्टा के नीचे होगा। ठीक है, ये लंबाई और तापमान दोनों क्या है, बट्टा के नीचे है। तो यहाँ पर कह रहा है कि प्रति डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ाने पर वस्तु की इकाई लंबाई में जो वृद्धि या प्रसार होता है उसे रेखीय प्रसार गुणांक कहते हैं। इसका मात्रक प्रति डिग्री सेल्सियस होता है, इसे अल्फा से सूचित किया जाता है। अर्थात रेखीय प्रसार गुणांक जो है वो लंबाई में वृद्धि बट्टा मूल लंबाई गुना ताप में वृद्धि है। ठीक है दोस्तों, अगर कोई छड़ है, ठीक है, कोई पतला सा छड़ है, उसको गर्म करेंगे तो उसके लंबाई में वृद्धि होती है, न कि चौड़ाई और मोटाई में। ठीक है दोस्तों, कोई छड़ है जो कि लंबा है, पतला है, जिसमें केवल लंबाई है, तो उसको गर्म करेंगे तो केवल लंबाई में वृद्धि होगी। ठीक है दोस्तों, तो उसी को कहते हैं रेखीय प्रसार गुणांक। ठीक है, जिसको कि अल्फा से डिनोट करते हैं। अल्फा बराबर होगा डेल्टा एल। अगर लंबाई में वृद्धि डेल्टा एल हुआ है, अगर पहले यहाँ तक लंबा था अब कहाँ तक, यहाँ तक आ गया है, तो डेल्टा एल बट्टा में एल यानी प्रारंभिक लंबाई गुना डेल्टा थीटा यानी ताप में वृद्धि। तो इसका मात्रक क्या हो जाएगा, इस जो जो डेल्टा एल का मात्रक होगा वही एल का भी मात्रक होगा, ये दोनों कट जाएगा मात्रक। तो इसका जो मात्रक हो जाएगा ये डिग्री सी होगा इसका, यानी प्रति डिग्री सी। ठीक है दोस्तों, एक नीचे हो गया तो प्रति डिग्री सी। अल्फा का मान क्या होता है, प्रति डिग्री सी। अल्फा का इकाई क्या है, प्रति डिग्री सी। ठीक है, अब हम लोग दूसरा देखते हैं।
दूसरा है दोस्तों क्षेत्रीय प्रसार गुणांक यानी coefficient of of superficial expansion. ठीक है दोस्तों, क्षेत्रीय प्रसार गुणांक उस पदार्थ में निकालते हैं जिसका हम लोग क्षेत्रफल निकालते हैं। ठीक है दोस्तों, जो जिसका हम लोग सिर्फ लंबाई निकाल सकते थे उसका हम लोगों ने लंब रेखीय प्रसार गुणांक निकाला। अब हम लोग जिसका क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, जैसे कोई आयत हो गया, कोई वर्ग हो गया, इसको हम लोग गर्म करेंगे तो उसका क्षेत्रफल बढ़ेगा। ठीक है, वो उसका क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल बढ़ेगा। तो इसको हम लोग क्षेत्रीय प्रसार गुणांक से निकालते हैं। जैसे प्रति डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ाने पर किसी वस्तु के इकाई क्षेत्र में जो प्रसार होता है उसे क्या कहते हैं, क्षेत्रीय प्रसार गुणांक कहते हैं। सेम सेम है पहले वाले जैसा। इसको हम लोग बीटा से डिनोट करते हैं। तो बीटा बराबर हो जाएगा जो क्षेत्रफल में वृद्धि हुआ वो, और बट्टा में जो प्रारंभिक क्षेत्रफल था वो गुना डेल्टा थीटा। डेल्टा थीटा क्या है यहाँ पर, ताप में वृद्धि है। डेल्टा थीटा का मतलब होता है, डेल्टा थीटा का मतलब होता है अंतिम ताप माइनस प्रारंभिक ताप। अगर अंतिम ताप है 15 डिग्री सी और प्रारंभिक ताप है 10 डिग्री सी, तो यहाँ पर डेल्टा थीटा हो जाएगा 15 माइनस दस बराबर पाँच, यानी कितना वृद्धि हुआ, 5 डिग्री सी वृद्धि हुआ। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर भी अगर मात्रक निकालते हैं बीटा का, ये खत्म हो जाएगा, इसका मात्रा क्या हो जाएगा, प्रति डिग्री सी। ठीक है दोस्तों, क्षेत्रीय प्रसार गुणांक हो या रेखीय प्रसार गुणांक हो, दोनों का मात्रक जो होता है प्रति डिग्री सी ही होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब तीसरे नंबर पे है आयतन प्रसार गुणांक। दोस्तों, जिस पदार्थ, जिस बॉडी का हम लोग आयतन निकाल सकते हैं उसका हम लोग आयतन प्रसार गुणांक निकालते हैं। जैसे प्रति डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ाने पर किसी वस्तु की इकाई आयतन में जो प्रसार होता है उसे आयतन प्रसार गुणांक कहते हैं। इसे गामा से दर्शाया जाता है। जैसे कोई गोला है, कोई गोला है तो गोले को गर्म करेंगे तो गोला का क्या होगा, आयतन बढ़ेगा। ठीक है दोस्तों, गोला का क्या होगा, आयतन बढ़ेगा, तो गोला का हम लोग आयतन प्रसार गुणांक निकाल सकते हैं। आयतन प्रसार गुणांक भी सेम है दोनों के जैसा, आयतन में वृद्धि बट्टा मूल आयतन गुना ताप में वृद्धि। ठीक है दोस्तों, अगर यहाँ से भी इसको इसको काटेंगे तो इसका मात्रा क्या हो जाएगा, प्रति डिग्री सी, यानी अल्फा, बीटा और गामा, यानी रेखीय प्रसार गुणांक, क्षेत्रीय प्रसार गुणांक और आयतन प्रसार गुणांक, तीनों का मात्रा क्या होता है, प्रति डिग्री सी, और तीनों को डिनोट करते हैं अल्फा, बीटा और गामा से। ठीक है दोस्तों, अब आगे हम लोग देखेंगे कि अल्फा, बीटा और गामा में एक रिलेशन होता है, वो क्या है। ठीक है, चलिए देखते हैं। दोस्तों, रेखीय, क्षेत्रीय और आयतन प्रसार गुणांक यानी अल्फा, बीटा और गामा में एक रिलेशन होता है, यानी अल्फा अनुपात बीटा अनुपात गामा बराबर कितना होता है, एक अनुपात दो अनुपात तीन। ठीक है दोस्तों, यानी अगर हम लोग समान ताप में वृद्धि करेंगे, अगर हम लोग ताप में समान वृद्धि करेंगे तो रेखीय प्रसार गुणांक ये जितना होगा उसका दुगुना क्षेत्रीय प्रसार गुणांक होगा और, और रेखीय प्रसार गुणांक का तीन गुना जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, आयतन प्रसार गुणांक। यानी, यानी जो क्षेत्रीय प्रसार गुणांक अल्फा है उसका दुगुना, अल्फा का दुगुना हो जाएगा क्षेत्रीय प्रसार गुणांक, ठीक है, अल्फा का दुगुना हो जाएगा क्षेत्रीय प्रसार गुणांक और अल्फा का तीन गुना हो जाएगा आयतन प्रसार गुणांक। तो दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, कि अल्फा का दोगुना होता है क्षेत्रीय प्रसार गुणांक और अल्फा का तीन गुना होता है आयतन प्रसार गुणांक। दोस्तों जनरली अगर हम लोग देखेंगे तो ये अल्फा जो निकलता है यानी रेखीय प्रसार गुणांक वह होता है ठोस में, ठीक है, और बीटा जो होता है यानी क्षेत्र प्रसार गुणांक वो होता है द्रव में, और गामा यानी आयतन प्रसार गुणांक किस में होता है, गैस में होता है। ठीक है दोस्तों, यानी अगर हम लोग समान ताप में वृद्धि करें, समान ताप में वृद्धि करें तो जो ठोस का जो प्रसार होगा वो सबसे कम होगा, द्रव का होगा वो ठोस से दोगुना होगा और गैस का जो होगा वो ठोस से तीन गुना होगा। ठीक है दोस्तों, यानी जो रेखीय प्रसार गुणांक है उसका दोगुना क्षेत्रीय प्रसार गुणांक यानी द्रव का होता है और उसका तीन गुना आयतन प्रसार गुणांक यानी गैस का होता है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों अब हम लोग देखेंगे कि जल का असामान्य व्यवहार, एबनॉर्मस एनामोलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर। दोस्तों अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि प्रायः यानी जनरली सभी पदार्थ को गर्म करने पर उसका आयतन या क्षेत्रफल या लंबाई क्या होता है, बढ़ता है। लेकिन जल में क्या होता है कि जल में जीरो डिग्री से चार डिग्री सी तक गर्म करने पर इसका आयतन क्या होता है, कम होता है, फिर उसका आयतन क्या होता है, बढ़ता है। यानी जीरो डिग्री सी से चार डिग्री सी तक गर्म करने पर आयतन घटता है तथा चार डिग्री सी के बाद क्या होता है, आयतन बढ़ना प्रारंभ करता है। इसे ही क्या कहते हैं, जल का असामान्य प्रसार कहते हैं। चूंकि जल चार डिग्री सी के बाद गर्म करने पर बढ़ना शुरू करता है, इसका अर्थ यह है कि जल का घनत्व चार डिग्री सी पर सबसे अधिक होता है। दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि आपको पता होना चाहिए आ, कि घनत्व बराबर क्या होता है, घनत्व बराबर जो होता है, घनत्व बराबर द्रव्यमान बट्टा आयतन। ठीक है, घनत्व बराबर क्या होता है, द्रव्यमान बट्टा आयतन। दोस्तों अगर जल का घन, जल का आयतन जो है, आयतन चार डिग्री सी पे न्यूनतम होता है, यानी चार डिग्री सी पे जल का आयतन न्यूनतम होता है। और दोस्तों आयतन क्या है, बट्टा के नीचे है, तो आयतन जितना ही कम होगा घनत्व उतना ही ज़्यादा होगा। ठीक है, आयतन जितना ज़्यादा होगा उतना घनत्व कम होगा, और अगर आयतन कम होता है तो घनत्व ज़्यादा होगा। तो जल का चार डिग्री सी पे आयतन क्या होता है, न्यूनतम होता है, क्योंकि चार डिग्री सी तक इसका आयतन क्या होता है, कम होते रहता है, फिर चार डिग्री सी के बाद आयतन बढ़ता है, यानी चार डिग्री सी पर आयतन न्यूनतम होता है, यानी जल का घनत्व चार डिग्री सी पर अधिकतम होगा। ठीक है दोस्तों, आपको एग्जाम में आ जाता है कि जल का घनत्व कितने डिग्री सी पर अधिकतम होता है, तो जल का घनत्व चार डिग्री सी पर अधिकतम होता है। यही लिखा हुआ है यहाँ पर, जल का घनत्व चार डिग्री सी पर सबसे अधिक होता है। जल के असामान्य प्रसार का दैनिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है? दोस्तों ठंडे देशों में तालाबों के जम जाने पर भी उस उसमें मछलियां जीवित रहती हैं। क्यों जीवित रहती हैं? ठंडे देशों में तालाबों के जम जाने पर भी उनमें मछलियां जीवित रहती हैं, क्योंकि क्योंकि जल के जमने की क्रिया ऊपर से नीचे की ओर होती है। इस कारण जल का ऊपरी भाग जम जाता है और नीचे वाला भाग चार डिग्री सी पर जल की अवस्था में रहता है, जिससे मछलियां क्या होती है, उसमें जीवित रहती हैं। ठीक है दोस्तों, बी नंबर में क्या है कि जाड़े की रातों में पाइप फट जाती है। क्यों ऐसा होता है? पानी के असामान्य प्रसार के कारण जाड़े की रातों में पाइप फट जाते हैं। अधिकतर द्रव जब ठोस रूप में ग्रहण करते हैं तो वे सिकुड़ जाते हैं, किंतु पानी के साथ स्थिति इसके विपरीत है। पानी जमने के बाद सिकुड़ने की बजाय क्या होती है, पानी फैल जाती है। यदि पानी नौ लीटर हो तो वह जमने के बाद दस लीटर ठोस में बदल जाता है। इस प्रकार स्पष्ट है कि बर्फ बनने पर पानी का आयतन बढ़ जाता है, जिसके फलस्वरूप पाइप में आंतरिक दबाव से सीसा से आंतरिक दबाव सीमा से अधिक हो जाता है और पाइप फट जाता है। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, बहुत ही अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आपको थोड़ा सा भी अगर आज का वीडियो हेल्पफुल लगा है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी बताइएगा। ठीक है दोस्तों, और मैं आप लोगों को ntpc और groupd एग्जाम से पहले फिजिक्स का सारा सिलेबस ख़त्म करने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, इसलिए हमारे साथ ज़रूर बने रहिएगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।